हम एक सिंपल क्वेश्चन लेते हैं और, ठीक है, ताकि हम समझ सके। इस बार माइनस वाला लेते हैं something, x square, okay, minus x plus, okay, plus what should we, okay, what should we took, uh, we can take
Sir four
easy, easy नहीं, फोर, फोर में इजी हो जाएगा। हम थोड़ा क्वेश्चन भी बनाने की कोशिश करते हैं। माइनस कैसे आ सकता है, टू माइनस एक्स वन आ सकता है, तो एक काम करते हैं टू रखते हैं, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा, प्लस नहीं होगा, इसमें माइनस होगा, okay fine. X square minus x minus two equal to zero, okay. अब हमें क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट हमें क्या करना है, डिस्क्रिमिनेंट निकालना है। डिस्क्रिमिनेंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें ए बी सी निकालना पड़ेगा, ठीक है। ए की वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, ठीक है। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, ए है, तो ए की वैल्यू क्या है इसमें, वन है, ठीक है।
वन
उसके बाद क्या है, बी है, बी किसका कोएफिशिएंट है, एक्स का, ठीक है।
x का।
तो वो क्या है, यहाँ पे माइनस आ गया फिर से, मैंने आपको क्या बताया था, माइनस की कंडीशन देखते ही अलर्ट मार देना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका,
माइनस वन
माइनस वन, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसके बीच में प्लस कर रहे हैं और माइनस वन को अंदर ले लिया हमने, राइट।
हाँ सर।
और, अ, सी, इसमें सी क्या है हमारा जो कांस्टेंट है, that is what, minus two, right, क्योंकि वहां पे हमने क्या किया, सी को भी प्लस करके माइनस टू अंदर ले लिया हमने, फाइन।
sir minus two हाँ सर।
तो ए बी सी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डी निकालेंगे। डी का फॉर्मूला क्या था, B square minus four A C.
B square minus four A
अच्छा, तो अब इसमें, अब हम यही, ठीक है, कंडीशन करें तो बी, ठीक है, बी की वैल्यू क्या है इसमें, माइनस वन, ठीक है, माइनस वन का whole square minus four, ठीक है, ए की वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है, सब ब्रैकेट में रखो ताकि इजी रहे।
minus
सी की वैल्यू क्या है, माइनस टू, ओके। तो what is that, minus one into one, one minus four, ठीक है, फोर रखो, ठीक है। उसके बाद क्या है, वन, एक काम करो, फोर इंटू टू क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, राइट, एट, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस प्लस मतलब एट हो जाएगा, that is what, nine. तो डी की वैल्यू क्या है, नाइन है, और डी ग्रेटर देन वन है, ठीक है, greater than zero, sorry, okay, greater than zero. जो मैंने पहले कंडीशन बताई थी, सॉरी, उसमें मैंने एक चीज कर दी, less than zero, D greater than zero and D equal to zero, okay, this should be the condition, right. तो डी इक्वल टू नाइन है। तो अब हमें क्या, ठीक है, अब हमें कंडीशन क्या करनी है इसके अंदर, <coughs> जी ना, इसके अंदर देखो, अब हमने क्या किया, डी इक्वल टू हमने नाइन निकाला। अब हमें क्या मान के चलते हैं कि अल्फा बीटा इसका रूट्स है, ठीक है, किसका, जो हमने पहले निकाला था, किसका, x square minus x plus minus two equal to zero, ठीक है।
x square minus x plus two minus
तो अल्फा बीटा के हिसाब से हम अल्फा क्या होगा, माइनस बी प्लस माइनस, क्योंकि इसमें दो कंडीशन है, ठीक है, plus minus D upon two A, okay. अब यहाँ पे माइनस, ठीक है, बी की वैल्यू क्या है, what is that, minus one है, ठीक है, हमने ऑलरेडी निकाला था, तो माइनस माइनस वन, ठीक है, प्लस माइनस माइनस, इसको हमेशा ब्रैकेट में रखना। डी की वैल्यू क्या थी, नाइन, ठीक है, नाइन का स्क्वायर रूट क्या होगा, ठीक है, that is equal to three, right, upon two A, two into one two, right. तो अल्फा एंड बीटा, ठीक है, अल्फा बीटा इसको ऐसे कर दो, ठीक है, इजी रहेगा। तो what is that, minus minus, what is one plus minus three upon two, right. तो अल्फा एक बार मैं लेता हूँ प्लस में और एक बार क्या करता हूँ माइनस में लेता हूँ, फाइन।
तो what will the condition, एक बार प्लस में लिया, एक बार माइनस में लिया, तो alpha is equal to what, one plus three by two, okay, तो alpha is equal to four by two, ठीक है, इक्वल टू टू, राइट, क्योंकि यहाँ पे कट जाएगा, ठीक है, टू से। और यहाँ पे क्या है, beta is equal to one minus three, ठीक है, क्योंकि एक बार हमें Minus लेना है, ठीक है, तो minus three three by two, तो beta is equal to minus two by two, ठीक है, beta is equal to minus one, right.
Minus two. Sir zero answer है।
तो इसका, इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका रूट्स क्या है, टू और माइनस वन, ठीक है, that is the roots, क्योंकि एक्स स्क्वायर है। अब इस, एक काम करते हैं, एक बार इसको चेक करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए एक बार इस इक्वेशन में रखते हैं, x square minus x minus two, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब यहाँ पे क्या है, एक्स की वैल्यू टू रखो तो क्या होगा, टू टू जा फोर, ठीक है, माइनस टू माइनस टू, ठीक है, जीरो हो गया, फाइन। और दूसरे में एक बार माइनस वन रखो, तो माइनस वन का रखोगे तो क्या होगा, minus one into, uh, minus one, one minus minus plus one minus two, ठीक है, जीरो हो गया। आप इसे जब फैक्टराइज करोगे, जो मैं बता रहा था फैक्टराइजेशन मेथड बता रहा था, वैसे भी सॉल्व करोगे तो भी आपका यही आएगा लास्ट में। तो फिर जरूरत क्या है ये करने की हमें, ठीक है, इन सब चीजों की जरूरत क्या है, तो हमें जरूरत इसलिए है क्योंकि अगर मान लो कहीं मैं बोल दूं कि एक्स स्क्वायर, ठीक है, टू एक्स स्क्वायर प्लस, ठीक है, नाइनटीन एक्स प्लस, ठीक है, थर्टी सेवन इक्वल टू जीरो, आप कैसे निकालोगे फैक्टराइज करके, ठीक है, इसमें कई बार आंसर स्क्वायर रूट में भी आएंगे, राइट, तो बहुत सारी चीजों में आएंगे, राइट, तो उसके लिए यही काम आएगा आपको। अगर आप कभी भी कंफ्यूज हो इस, इस चीज में फैक्टराइज कैसे करना है तो ऐसे करके निकाल लो, ठीक है, और रिवर्स कर दो, राइट, तब भी आंसर मिल जाएंगे। फाइन, इजी, कोई डाउट, कोई भी डाउट आपको, प्लीज, ओके।
यस। नो। नहीं।